गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज हमारे सामने खड़ी हुई है सुजुकी की burgman street 125 और ये जो है आपका टॉप मॉडल है, यानी कि यह है आपका राइड कनेक्ट एडिशन है, तो इसका मतलब ये आपका टॉप मॉडल है। और ये जो है आपका 2023 वेरिएंट है, तो इसके अंदर आपको देखने को मिलता है E20 fuel का सपोर्ट। अभी इसमें स्टिकर जो है वो अंदर की साइड लगा है, तो उसको खोलने के लिए यहाँ पे जाके इसको ऐसा करना पड़ता है। और देख सकते हैं यहाँ पे ये जो है E20 fuel वाली आपकी लेटेस्ट burgman street रहने वाली है। तो आज की इस वीडियो में हम जो है इसके बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं, सारी चीज़ों के बारे में आपको बताऊंगा, इसकी प्राइसिंग, ऑन रोड कॉस्ट, सब कुछ मैं जो है आपको बताने वाला हूँ। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले मैं आया हूँ आपका सुजुकी Ace Kudale पे। स्पेशल thanks to them जिन्होंने मेरे को ये स्कूटर प्रोवाइड करा, मैं आप तक जो है ये इन्फॉर्मेशन वीडियो पहुंचा पा रहा हूँ। अगर आपको सुजुकी का कोई भी प्रोडक्ट चेकआउट करना है तो आप आ सकते हैं यहाँ पर, जो कि आपका मुंडवा चौक के पास पुणे में, महाराष्ट्र में। तो अब अपने व्हीकल पे वापस आते हैं। अगर मैं बात करूँ इसके आगे के लुक्स की, तो यहाँ पे आपको मिलता है पूरा LED light का सेटअप। एक बार मैं इसको ऑन करता हूँ तो ये देखिए कितना प्रीमियम आगे से इसका लुक है। यहाँ पे आपको हेलोजन लाइट के इंडिकेटर्स देखने को मिलेंगे, और लेकिन आपका जो मेन सेटअप है पूरा LED का रहने वाला है। ये जो है DRLs है और ये आपका पूरा 3 हिस्सों में बटा हुआ आपका मेन हेडलाइट का सेटअप है। उसके बाद अगर नीचे की साइड आएंगे तो यहाँ पे मिलेगा आपको टेलीस्कोपिक फ्रंट सस्पेंशन, ठीक है। दोनों तरफ आपको जो है इसमें रिफ्लेक्टर्स देखने को मिलेंगे और कुछ इस तरीके के स्टार वाले यहाँ पे अलॉयज देखने को मिल जाते हैं। इसके अंदर आपको जो है टॉप मॉडल है तो इसके अंदर आपको डिस्क ब्रेक भी देखने को मिलेगी। अलॉय का जो कलर रखा गया वो रखा गया इन्होंने ब्लैक, ठीक है। अगर मैं इसके टायर साइज की बात करूँ तो इसमें पहले मिल रहे हैं आपको MRF के टायर, उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपको मिलेगा 80 90 12 का टायर, 12 इंच का आपको आगे टायर देखने को मिलता है। अगर मैं मडगार्ड की बात करूँ तो ये जो है आपका फाइबर का रहने वाला है, डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाती है। आते हैं साइड में तो कुछ इस तरीके के इसके साइड के लुक्स हैं। यहाँ पे आपको बीच में यहाँ पे सुजुकी का लोगो देखने को मिलेगा, नंबर प्लेट की प्लेसमेंट आपकी यहाँ पे हो जाएगी और कुछ इस तरीके से यहाँ पे वाइजर देखने को मिल जाता है। कितना बढ़िया लग रहा है। ये जो है बिल्कुल मैक्सी स्कूटर जैसा लुक देता है और ये मैक्सी स्कूटर ही लग रहा है। उसके बाद साइड में आते हैं तो कुछ इस तरीके के यहाँ पे इसके लुक्स हैं, ठीक है। पूरा आप एक बार चेक कर लीजिए। अगर मैं इसके ग्राउंड क्लियरेंस की बात करूँ तो इसमें मिलता है आपको 160 mm का, 160 mm का मैसिव आपको ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलता है। सैडल हाइट की भी बात कर लेते हैं लगे हाथ, 780 mm का यहाँ पे आपको सैडल हाइट देखने को मिल जाती है। अगर बात करूँ मैं इसके साइड स्टैंड की तो यहाँ पे आपको किल स्विच वाला फीचर भी देखने को मिल जाता है। मेन स्टैंड आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको किक स्टार्ट का फीचर भी देखने को मिल जाता है। पीछे के पिलियन के लिए कुछ इस तरीके के यहाँ पे आपको फुटरेस्ट प्रोवाइड करे गए हैं। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे स्पेस की तो अच्छा स्पेस आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पे फुटरेस्ट पे, ठीक है। आप यहाँ पे पैर को इस तरीके से भी रख सकते हैं, कंफर्टेबल राइड आपको यहाँ पे प्रोवाइड करती है burgman street. उसके बाद यहाँ पे कुछ इस तरीके का बॉक्स देखने को मिलेगा, इसके अंदर आपको इल्यूमिनेशन देखने को मिलेगी। अगर बात करें इसमें सॉकेट की तो यहाँ पे आपको एक चार्जिंग सॉकेट भी देखने को मिलता है, ये देखिए USB type. इसको बंद कर देते हैं। ब्लैक कलर का फिनिश ब्लू के साथ बहुत ही प्यारा लग रहा है। उसके बाद यहाँ पे कुछ इस तरीके से ब्राउन सा डार्क ब्राउन कलर का यूज किया गया है। सुजुकी का लोगो आपको यहाँ देखने को मिलेगा। बात करूँ मैं सीट की तो बहुत कंफर्टेबल चौड़ी सीट आपको यहाँ देखने को मिलती है। देखिए कितनी चौड़ी सीट है, कितनी लंबी, बहुत कंफर्टेबल राइड आपको यहाँ प्रोवाइड करने वाली है। पिलियन के लिए भी यहाँ पे अच्छा कंफर्ट आप प्रोवाइड किया गया है सुजुकी के द्वारा।
burgman street आपको कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है, राइड कनेक्ट एडिशन आपको यहाँ लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा। पीछे की तरफ आएंगे तो कुछ इस तरीके का पीछे का लुक रहने वाला है। पूरा LED light का सेटअप है, लेकिन पीछे के जो इंडिकेटर्स हैं वो आपके रहने वाले हैं हेलोजन। सुजुकी का लोगो, नीचे की साइड आपका जो है हेलोजन में प्रोजेक्शन रहने वाला है। ये है आपका रिफ्लेक्टर। अगर मैं इंजन की बात करूं, 125 सीसी का single cylinder air cooled fan cooled engine आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। अगर मैं इसके पावर फिगर्स की बात करूं तो 8.25 PS की पावर और 10 न्यूटन मीटर का टॉर्क आपको इस इंजन से देखने को मिल जाता है। पीछे आपको रियर टायर हगर भी देखने को मिलता है। उसके बाद अगर बात की जाए इसके टायर साइज की तो 90/100 10 इंच का यहाँ पे आपको टायर प्रोवाइड किया गया है। MRF के टायर्स आपको सुजुकी के डिफॉल्ट में ही देखने को मिल रहे हैं। ब्लैक कलर का अलॉय पीछे आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको पीछे मोनोशॉक एब्जॉर्बर प्रोवाइड किया गया है। दूसरी तरफ आते हैं, कुछ इस तरीके का एग्जॉस्ट आपको यहाँ मिलेगा। बड़ा बल्कि बल्कि सा यहाँ पे आपको जो है एग्जॉस्ट देखने को मिलता है। फैन कूल्ड इंजन आपको यहाँ प्रोवाइड किया गया है। यहाँ पे SEP यहाँ पे देखिए सुजुकी इको परफॉर्मेंस आपको यहाँ पे देखने को मिल जा रहा है। उसके बाद अगर बात करी जाए, ये डिपस्टिक हो गई आपकी आराम से। ये है आपका पिलियन का फुटरेस्ट, इस तरीके से ब्लैक और ब्लू का कॉम्बिनेशन बहुत ही आउटस्टैंडिंग लग रहा है। अगर मैं इसके ग्रैब हैंडल की बात करूँ तो पूरा जॉइंट वाला सिंगल आपको यहाँ पे जो है पूरा ग्रैब हैंडल देखने को मिल जाता है। बात करी जाए इसके हैंडल बार की तो कुछ इस तरीके का हैंडल बार आपको यहाँ देखने को मिलेगा। पूरा सिंगल जॉइंट में बहुत ही प्यारा आपको यहाँ पे हैंडल बार देखने को मिलता है। उसके बाद यहाँ पे आपको दोनों तरफ पे बार एंड्स देखने को मिलते हैं। हाई बीम लो बीम के कंट्रोल्स, इंडिकेटर के कंट्रोल्स, हॉर्न की बात करी जाए सिंगल टोन हॉर्न आपको यहाँ प्रोवाइड किया गया है। यहाँ पे आपका सेल्फ का बटन रहने वाला है। इसके अंदर आपको साइलेंट स्टार्ट वाला फीचर नहीं मिलेगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आपका जो है डिस्प्ले रहने वाली है, इसके अंदर आपकी मल्टी इन्फॉर्मेशन आने वाली है। अभी मैं इसके बारे में बात करने वाला हूँ, ठीक है। चाबी की बात करें तो कुछ इस तरीके की चाबी आपको यहाँ पे प्रोवाइड करी गई है सुजुकी के द्वारा। उसके बाद यहाँ पे आपको एक हुक मिलेगा सामान रखने के लिए। उसके बाद नीचे की तरफ भी आपको एक हुक मिल जाता है, मतलब मैक्सी स्कूटर है लेकिन उसके साथ साथ प्रैक्टिकलिटी का भी बहुत ध्यान रखा है। यहाँ पे आप अपना सामान रख सकते हैं या फिर आप अपना फ़ोन भी रख सकते हैं, कुछ भी चीज़ आप यहाँ पे आराम से रख सकते हैं। बहुत स्पेस आपको देखने को मिल जाएगा। ये है आपके ORVMs कुछ इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे आपके ब्रेक के कंट्रोल्स, रियर ब्रेक के कंट्रोल्स, फ्रंट ब्रेक के कंट्रोल्स आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे। अब बात करते हैं इसकी डिस्प्ले की। तो इसमें अगर मैं डिस्प्ले की बात करूँ तो इसके अंदर आपको मिलता है आपका राइड कनेक्ट, यानी कि आप ब्लूटूथ से इसको कनेक्ट करेंगे तो और आपको जो है दुनिया भर की इन्फॉर्मेशन फ़ोन की सब आपको यहीं देखने को मिल जाती है। तो ये देखिए, एक बार पूरा रीबूट देखिएगा, कुछ इस तरीके से रीबूट होगा। ये इंजन टेम्परेचर आपको यहाँ मिल रहा है, यहाँ पे आपका फ्यूल मीटर देखने को मिल रहा है, टाइम, उसके बाद ऑयल के लिए रिमाइंडर है, मैसेज कॉल, उसके बाद नेविगेशन, बैटरी, ब्लूटूथ, टावर, उसके बाद यहाँ पे नेविगेशन आएगा। ये आपका जो है स्पीड हो गई, ये आपका जो है ओडोमीटर हो गया, ट्रिप ए आपको यहाँ देखने को मिलेगी। अब इसको चेंज करने के लिए आपके पास ये बटन है, ट्रिप ए एवरेज ये देख सकते हैं, ट्रिप बी एवरेज भी देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपका रियल टाइम एवरेज देखने को मिल जाएगा, बैटरी वोल्टेज देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपका ये जो है ओडोमीटर वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। उसके बाद कुछ इस तरीके से पूरी वो हो जाती है। पेयर करने के लिए आप मोड बटन दबाएंगे और ये जो है आपका मोड में चला जाएगा। देखिए पेयरिंग मोड में आ गया है। कुछ इस तरीके से इसका पूरा सिस्टम है। और अगर मैं बात करूँ इसकी एक बार फीचर्स की, तो इसके अंदर आपको नेविगेशन वगैरह सबको देखने को मिल जाता है, यानी कि फ़ोन से कनेक्ट करेंगे तो आपके जो कॉल्स हैं और मैसेजेस हैं वो आपको यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पे आपका टेम्परेचर मीटर भी देखने को मिलता है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे इसमें वार्निंग्स की, तो यहाँ पे आपको मिल रहा है आपके indicators, check engine light, warning की लाइट, उसके बाद एक आई का बटन देखने को मिल रहा है। उसके बाद यहाँ पे आपको मिल रहा है हाई बीम के लिए, ईको के लिए एक अलग से देखने को मिलेगा। मतलब कि अगर आपकी स्पीड जो है 40 पे है तो आपका जो है ये मैक्सिमम माइलेज निकाल के देगी और ये ईको की लाइट जो है ग्लो होना स्टार्ट हो जाती है। अब मैं एक बार ऑन करता हूँ और आपको इसकी आवाज़ सुनाता हूँ। कुछ इस तरह की आपको आवाज़ देखने को मिल जाती है। उसके बाद अगर मैं एक बार इसके अंदर का बूट में स्पेस का चेक कराऊँ तो आपको यहाँ पे चाबी लगानी है, उसके बाद ऑफ पे आपको घुमाना है और ये आपकी सीट जो है खट्टे से खुल जाती है। इतना बढ़िया आपको यहाँ पे स्पेस देखने को मिल रहा है, अच्छा खासा स्पेस है। यहाँ पे आपका फुल साइज वाला हेलमेट आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको फ्यूल टैंक देखने को मिलेगा। फ्यूल टैंक की कैपेसिटी आपकी यहाँ पे जो है 5.5 लीटर की रहने वाली है। 1.3 लीटर का आपको यहाँ पे रिजर्व फ्यूल भी देखने को मिल जाता है। कुछ इस तरीके का स्पेस है, पूरा चेकआउट कर सकते हैं। इसको ऐसे बंद कर देंगे, ठीक है। और चाबी मैंने आपको दिखाई थी, इसके अंदर आपको शटर लॉक भी देखने को मिलता है, मतलब कि आप बस इसको दबाएंगे और ये देखिए खट से बंद हो जाए। इसको खोलने के लिए आपके पास ऊपर चाबी में ऑप्शन है, इसको आप कुछ इस तरीके से वापस से खोल सकते हैं। ये ऐसे लगा है और ये खुल गया। इस तरीके से ये काम करता है। अगर मैं इसके वेट की बात करूँ तो 110 किलो जो है इसका कर्व वेट है, 110 kg जो है इसका कर्व वेट है। ये थोड़े स्कूटर से थोड़ा भारी है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसके लुक्स वगैरह सब जस्टिफाई करता है कि ये वेट क्यों है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ इसके माइलेज की, तो ये जो आपको माइलेज देने वाला है वो देने वाला है आपका 58.5 kmpl का हाईवे पे। और अगर मैं इसकी सिटी में बात करूँ तो लगभग लगभग आपको जो है 50 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज दे देगा आपका सिटी में। अगर मैं इसकी टॉप स्पीड की बात करूँ तो ये जो टॉप स्पीड जाती है वो जाती है आपकी 95 किलोमीटर पर आवर की, 95 किलोमीटर पर आवर की यहाँ पे आपको टॉप स्पीड देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो ये था कुछ इसका पूरी ओवरऑल कहानी। अब बात करते हैं इसकी प्राइसिंग की। तो अगर मैं इसकी एक्स शोरूम कॉस्ट की बात करूँ तो ये एक्स शोरूम कॉस्ट करती है 1,15,000 रुपये की, 1,15,000 रुपीज़ जो है इसकी एक्स शोरूम कॉस्ट है। अगर मैं इसकी महाराष्ट्र में पुणे में ऑन रोड कॉस्ट की बात करूँ तो वो जा रही है आपकी 1,40,000 रुपये की, 1,40,000 रुपीज़ जो है इसकी ऑन रोड कॉस्ट है महाराष्ट्र में पुणे में। तो कैसी लगी वीडियो, कैसी लगी आपको स्कूटर, आप मेरे को ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, एक नए स्कूटर, बाइक या गाड़ी के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।